नमस्ते, किसी भी त्यौहार पे बना सके और स्पेशल गणेश चतुर्थी आ रही है तो उसके लिए हम आज गेहूं के आटे के चूरमा लड्डू बनाएंगे। ये churma ke laddu हम बिना फ्राई किए हुए बनाएंगे और गुड़ से और शक्कर से दोनों मेथड से बनाएंगे। एकदम परफेक्ट मेथड और मेज़रमेंट इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी ताकि आपके लड्डू कभी भी बिगड़ेंगे नहीं। तो आज की ये रेसिपी शुरू करें उससे पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली सारी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। सबसे पहले तो घर में से कोई भी एक कटोरी का नाप सेट कर लीजिए, बड़ी छोटी, और उसी कटोरी से नाप के आपको चार कटोरी गेहूं का जो दरदरा आटा आता है वो लेना है, जिसे भाखरी का आटा भी बोलते हैं गुजराती में। अगर ये आटा नहीं है तो तीन कटोरी आपको गेहूं का जो रोटी का आटा नॉर्मल आता है बारीक वाला वो लेना है और एक कटोरी सूजी लेनी है। और जिस कटोरी से नाप के मैंने गेहूं का आटा लिया है उसी कटोरी से नाप के एक चौथाई कटोरी बेसन लेना है। बेसन के आटे से लड्डू में टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा तो उसे स्किप मत कीजिएगा। अब उसी कटोरी से नाप के हमको आधी कटोरी घी ले लेना है। घी को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे दरदरा आटा लेंगे तो लड्डू ज़्यादा अच्छे बनेंगे, तो हो सके और मिल रहा हो तो दरदरा आटा ही इस्तेमाल कीजिए। देखिए घी अच्छे से मिक्स हो जाए फिर आटे को इस तरीके से चेक करना है। आटा इस तरीके से हाथ में ले और बांधे तो इस तरीके से मुट्ठी में बन जाना चाहिए। हल्के गर्म दूध से आटा बांध के तैयार करना है। जैसा हम भाखरी का आटा बांधते हैं बस भाखरी का आटा हमको बांधना है। आटा एकदम सख्त होना चाहिए, जैसा मैं आगे आपको वीडियो में दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके का एकदम सख्त आटा बांध के तैयार कर ले। अब इसमें से लोए तैयार करने हैं। भाखरी के ही हम लोए बनाएंगे, थोड़ी बड़ी साइज़ के। इस साइज़ के लोए बना के तैयार कर लेंगे। अब इसमें से भाखरी बेलनी है। आटा सख्त होने की वजह से हो सकता है कि भाखरी बेलते वक्त इसकी किनारी यानी कि बॉर्डर थोड़ी छुट्टी हो जाए, तो उसको सेट करते जाना है और भाखरी बेलते जाना है। इस तरीके से बड़ी वाली भाखरी बेल के तैयार कर ले। उसके बाद चाकू की मदद से भाखरी में कट लगा देने हैं ताकि हम जब इसे सीखे तो भाखरी अच्छे से सीख जाए और बीच में से फूले नहीं। मीडियम टू हाई फ्लेम पे नॉर्मल रोटी के तवे पर भाखरी को दोनों तरफ से पका देना है। भाखरी दोनों तरफ से पक जाए उसके बाद कॉटन के कपड़े या तो तवीते या तो फिर ऐसे लकड़े का डट्टा आता है भाखरी सेकने का, उससे भाखरी को धीमी आंच पे सेकना है। जब तक भाखरी दोनों तरफ से एकदम कड़क नहीं हो जाए और क्रिस्पी नहीं लगे आपको तब तक सेकना है। देखिए तवे पे इस तरीके से भाखरी खड़ी रखे ना तो बिल्कुल भाखरी मुड़नी नहीं चाहिए, इस तरीके से कड़क होनी चाहिए। ऐसी सिकी हुई भाखरी में ही बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहेगा, इसलिए भाखरी सेकने में बिल्कुल भी जल्दबाजी मत कीजिएगा। अब एक पैन में आधा चम्मच जितना घी गरम रख के इसमें थोड़े ड्राई फ्रूट डालेंगे, जिसमें थोड़े से पिस्ता, थोड़े से बादाम और थोड़े से चॉप किए हुए काजू डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए थोड़ा सा सेक लेंगे। अगर आप ड्राई फ्रूट डालना नहीं चाहते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं।
दो मिनट के बाद सिके हुए ड्राई फ्रूट को साइड में रख देंगे और जो भाखरी है उसके इस तरीके से पीसेस कर लेंगे। भाखरी के छोटे छोटे टुकड़े करके अब इसे मिक्सी में ले लेंगे और इसका एकदम बारीक पाउडर बना लेंगे। देखिए, इस तरीके का दरदरा पाउडर होना चाहिए। चूरमे का लड्डू का मेन टेस्ट है वो कच्चे आटे से नहीं बल्कि इससे आता है, इसलिए भाखरी वाला स्टेप आप स्किप मत कीजिएगा। अब ऐसी बड़े होल वाली जिससे हम गेहूँ छानते हैं, ऐसी छलनी से हमको जो ये भाखरी का जो हमने पाउडर बनाया है वो छान लेना है। इससे जो बड़े-बड़े भाखरी के टुकड़े रहे होंगे वो ऊपर रह जाएंगे, जिसे हम वापस से मिक्सी में डाल के क्रश कर लेंगे। सारी भाखरी को क्रश करके छान लेने के बाद अब इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे और जो जायफल का पाउडर आता है वो भी थोड़ा डालेंगे, जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इन सबको अच्छे से पहले तो मिक्स कर लेना है। अब एक कढ़ाई में घी गरम रखना है। पीछे से जो हम गुड़ की पाई बनाने वाले हैं, जिसमें एक कटोरी घी का नाप लेने वाले हैं, उसी में से मैंने दो चम्मच घी लिया है। अब इसमें जो हमने भाखरी का आटा तैयार किया है वो सेक लेना है। चूरमे के लड्डू फ्राई करके बनाए कि बिना फ्राई करके, एक बार इस तरीके से आटे को सेक के बाद में लड्डू बनाने से लड्डू की सेल्फ लाइफ बहुत बढ़ जाती है और कभी भी ये लड्डू बिगड़ते नहीं हैं। मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक इस आटे को सेकना है। चार मिनट के बाद इसमें से दो कटोरी आटा मैं अलग निकालूंगी, जिससे मैं शक्कर वाले चूरमा के लड्डू बनाऊंगी, और बाकी चार कटोरी बाद में हम नाप के निकालेंगे, जिससे हम गुड़ वाले बनाएंगे लड्डू। अब ये दो कटोरी सिके हुए आटे में थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे और उसी कटोरी से नाप के हम एक तिहाई कटोरी पीसी हुई शक्कर डाल देंगे। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हो तो टेस्ट करके इसमें शक्कर बढ़ा सकते हैं। शक्कर आपको आटा थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद डालनी है। अब इसमें ज़रूरत के हिसाब से तीन से चार चम्मच जितना घी डाल देंगे। अगर गरम-गरम आटे में आपने शक्कर डाल दी तो आपके लड्डू बनाने में बहुत ही दिक्कत होगी, इसलिए थोड़ा सा आटा ठंडा होने के बाद शक्कर डालिए और घी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डालें। पहले दो चम्मच डाल के लड्डू बना के देख ले और उसके बाद ज़रूरत लगे तो फिर घी डालें। दो कटोरी आटे में से छः लड्डू मीडियम साइज़ के तैयार हो जाएंगे शक्कर वाले। आटे की नाप वाले ही कटोरी से पौनी कटोरी हमने घी यहाँ पे इस्तेमाल किया है। पौनी कटोरी घी थोड़ा गर्म हो जाए उसके बाद इसमें गुड़ डाल देना है। जिस कटोरी से नाप के हमने आटा, घी और सारी चीज़ें ली है उसी कटोरी से नाप के डेढ़ कटोरी यहाँ पे गुड़ लेना है। घी अच्छा खासा गर्म हो जाए फिर एकदम बारीक कटा हुआ गुड़ डाल के तुरंत ही गैस को बंद कर देना है और इस तरीके से गुड़ को पिघाल लेना है घी में। सीखा हुआ भाखरी का आटा चार कटोरी लिया है, जिस कटोरी से हमने पहले आटा नाप के लिया था बस उसी कटोरी से।
लड्डू के लिए कोई भी एक कटोरी का नाप सेट करके आप सारी चीज़ें लेंगे तो आपको मेज़रमेंट की कप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और लड्डू बिगड़ेंगे भी नहीं। सारे ड्राई फ्रूट और थोड़ी किशमिश इसमें मिक्स कर लेंगे। ड्राई फ्रूट और किशमिश नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। अब हमने जो गुड़ और घी की पाई बना के रखी थी वो इसमें डाल देंगे। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हो तो पहले से आप गुड़ थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए और मिक्स करने के बाद आपको शायद ऐसा लगे कि गुड़ कम है तो या तो गुड़ को पिघाल दीजिए एक चम्मच घी में और इसमें डाल दीजिए, या तो फिर आप थोड़ी सी शक्कर भी इसमें डाल सकते हैं पीसी हुई। मीठा टेस्ट करके शक्कर बैलेंस करके उसके बाद इसमें से लड्डू बना देंगे। चार कटोरी सीके हुए आटे से कम से कम आपके गुड़ के बारह से तेरह लड्डू मीडियम साइज़ के तैयार हो जाएंगे। ऐसे हल्के हाथों से बहुत ही जल्दी और कम समय में आसानी से ये लड्डू बन के तैयार हो जाते हैं। बिल्कुल भी देर भी नहीं लगती और टेस्टी भी बहुत लगते हैं। वैसे तो चूरमा के लड्डू गोल ही बनाए जाते हैं, पर गणेश चतुर्थी के लिए आपको बनाने हो तो मोदक का शेप भी दे सकते हैं। चूरमा के लड्डू गोल बनाए या मोदक शेप के बनाए, टेस्टी होने चाहिए, सही बात है ना। आज की परफेक्ट मेथड और मेज़रमेंट के साथ ये लड्डू घर पे बनाएं और गणेश जी को भोग लगाएं। सिर्फ गणेश चतुर्थी पे ही क्यों, कोई भी फंक्शन या त्यौहार में भी ये टेस्टी लड्डू घर पे बनाइए, सबको बहुत ही पसंद आएंगे। चूरमा के लड्डू की आज की ये रेसिपी को लेके अभी भी आपके कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करके शेयर करना मत भूले और चैनल को मेरी अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले।